नमस्कार किसान साथियों, आप सबका हार्दिक स्वागत है अमेजिंग किसान के यूट्यूब चैनल में। मैं हूं डॉक्टर अनिल कुमार त्यागी और मेरे साथ हैं चिर परिचित नाम नवेद शेख। कल से मैं इनके फार्म पर घूम रहा हूं। यहाँ मैंने कुछ अजीब ही चीज़ें नोट की हैं, तो मुझे समझ नहीं आया कि कैसे ये इस क्या चीज़ें हैं ये और क्यों रखी हुई हैं। जैसे मैं यहाँ पर आया, मुझे कुछ भैंसें दिखाई दी, उन भैंसों के पास में गोबर भी पड़ा हुआ था, मुझे कुछ बकरियां भी नज़र आई, मुझे कुछ मुर्गियां भी नज़र आई, मुझे कुछ स्ट्रक्चर भी नज़र आए और मुझे एक बड़ा सा कुआं भी नज़र आया जिस पर ऊपर एक जाल पड़ा हुआ था।
स्टोरेज
तो ये सब चीज़ें क्या हैं और इनका नींबू की बागवानी से क्या संबंध है और ये क्यों की हुई है, आइए इस पर चर्चा करते हैं नवेद जी से। नवेद जी, आपका हार्दिक स्वागत है अमेजिंग किसान चैनल में।
हाँ जी।
अब हमें आप इन सब चीज़ों के बारे में बताइए कि ये क्या है और आपने क्यों की हुई है।
अच्छा अ, सर जी बहुत अच्छा सवाल उठाया आपने इस पर। ये Integrated Farming का एक हिस्सा है। ये बागवानी में Integrated Farming होती है और को हर किसान Integrated Farming करे तो उसकी आ, मतलब खेती के साथ साथ दूसरी आय का स्रोत भी बन जाता है। ये उसका एक हिस्सा है। जो मेरे यहाँ पशुपालन है, मतलब भैंस भैंस पाल रहा हूँ मैं, मेरे यहाँ बकरी भी पाल रहा हूँ मैं, मेरे ये पास मुर्गियाँ भी है और फ़िलहाल में मेरे पास एक स्टोरेज टैंक है जो सवा लाख लीटर का बना हुआ है, जिसको पानी स्टोरेज के हिसाब से मैंने पहले डेवलप किया था। अब उसको मैंने मछली पालन के <clears throat> रूप में भी उसको विकसित कर रहा हूँ मैं, जो वर्तमान में जारी है।
नवेद जी, ये बताइए, ये जो भैंस रखी हुई है आपने, तो भैंसों पर तो बहुत कार्य होता है कि आपको इनका देखना है कि कोई नए दूध हुई है, किसकी देखभाल कैसी है, डॉक्टर बुलाना है, ये सब करना है। आप कैसे, क्यों दिमाग में आया आपका ये भैंस ही रखने के लिए?
आ, सर ये भैंस रखने का मेरा मेन पर्पस ये था कि <clears throat> मतलब पहले भी हम डेयरी फार्मिंग कर चुके हैं और Integrated Farming का एक ये बहुत बड़ा हिस्सा है कि जैसे आपको अगर बगीचा अगर आपने लगाया तो आपको शुरुआत में उसको डेवलप करने के उसमें आपको आपको पास की पूंजी जेब से पैसे लगाना पड़ेंगे। जो आपको डेवलप करना है मतलब पास को आप मतलब आपको खाद भी इसमें डालना रहेगा। गोबर की आवश्यकता बहुत पड़ती है बगीचे को डेवलप, क्योंकि गोबर के बिना आप खेती नहीं कर सकते। गोबर की गोबर की पूर्ति मेरी भैंसें पूरी कर देती है और फिर मेरे घर का जो <clears throat> दूध की जो समस्या होती थी, और आजकल आप देख ही रहे हो कि दूध कितना मतलब शुद्ध रूप से मिल नहीं पा रहा है, कुछ पाउडर का दूध आ रहा है, तो उसकी भी समस्या दूर हो जाती है। और भैंसियाँ उनका भी खर्चा उनके दूध में वो निकाल देती है और मेरा भी खर्चा निकाल देती है और मेरे बगीचे का भी खर्चा निकाल देती है।
बगीचे से खर्चे का भैंस किससे क्या मतलब है, किस प्रकार निकालती है वो?
सर भैंस इस प्रकार निकालती है जो उसका जैसे मान लीजिए सर, अगर जैसे भैंस अगर मान लीजिए दस लीटर दूध देती है एक दिन का, तो वो दूध अगर बाज़ार में लेने जाएंगे फिफ्टी फाइव रुपीज़ पर लीटर के हिसाब से दूध मिल रहा है, तो आपको प्योर दूध भी फिफ्टी फाइव रुपये लीटर्स के हिसाब से आपको बाज़ार में नहीं मिलेगा। और दूसरी बात यह रहती है कि अपने घर का जो शुद्ध दूध है वो <clears throat> आप खुद लोगे तो उससे आपको ज़्यादा अच्छा तंदुरुस्ती हासिल होगी। और दूसरी बात बगीचे में, बगीचे में इसका भैंस का मतलब ये रहता है गोबर का। गोबर का मतलब ये रहता है, गोबर आवश्यकता बहुत पड़ती है बगीचे में। आपको साल भर में कम से कम एक एक एकड़ में चार ट्राली गोबर खाद आपको डालना बहुत ज़रूरी रहता है बगीचे में। तो आपको <clears throat> खाद डालोगे तो वही भैंस आपका गोबर भी आपको साल भर में आप आपको उपलब्ध करा देगी, वो भी पूर्ण रूप से शुद्ध रहेगा। और बाज़ार में गोबर पूर्ण रूप से शुद्ध नहीं आ रहा है, लोग बाग मतलब कुछ भी उसमें मिक्सचर कर देते हैं, कुछ चारा कूड़ा करकट डाल देते हैं। आजकल प्लास्टिक का बहुत वो हो रहा है, प्लास्टिक मिला के उसको कंपोज कर देते हैं, जला के डाल देते हैं, तो वो आपको उसकी हानि आपके बगीचे में देखने को मिलेगी।
इसका अर्थ यह हुआ कि जितना खर्चा आप इनके घास आदि पर करते हैं, कुछ घास बगीचे से मिल जाती है, कुछ आप खरीदते हैं, उससे अधिक ये गोबर और दूध के रूप में आपको दे देती है।
हाँ, दूध दूध मुझे हासिल, दूध के रूप में मुझे हासिल हो जाता है और गोबर के रूप में हासिल हो जाता है।
दूध के और गोबर के रूप में हासिल हो जाता है। नवेद जी, मैंने आपका देखा है कि जो गोबर पड़ा हुआ है ये, इस गोबर को पेड़ के नीचे वहीं भैंस बंधी हुई है, कोई विशेष देख रहे हैं, लेकिन मुझे आपका गोबर बहुत ही भुरभुरा लग रहा है।
हम्म।
मतलब ये क्या कुछ डालते हैं इसमें या कैसे करते हैं आप इसको?
सर इसमें गोबर सबसे मेन कारण इसका ये है कि गोबर वो उसमें पानी में मतलब कम डाल रहा हूँ अभी फ़िलहाल में। और दूसरी बात क्या है कि ये छाँव में रखा हुआ, आपने देखा होगा सर उसमें कि नीम का पेड़ ऊपर लगा हुआ है और उसकी छाया पूरा दिन इस पर पड़ती रहती है।
हाँ,
तो छाया में क्या रहता है सर, जो भी अंदर जो जो कीड़े मकोड़े रहते हैं उनको मतलब वातावरण उनके अनुकूल मिलता है कि जो दिन दिन रात कार्य कर, किया करते हैं।
अब चलती हैं बकरी से।
जी।
नवेद जी, मैंने तो सुना था कि जो बकरी होती है वो एक तो उसकी सबसे बड़ी समस्या ये रहती है कि अगर हम बगीचे में छोड़ेंगे तो पर्टिकुलरली उसका भोजन कांटे वाले वो होते हैं, तो उससे नींबुओं को, और कहते हैं कि इसके मुंह से एक लार निक, निकलती है जो कि पौधे को बिल्कुल सुखा देती है वहाँ से जहाँ से ये खाती है।
हाँ हाँ अच्छा। राल।
तो एक तो इनका रिलेशन बताइए और बकरी का इस Integrated Farming में क्या संबंध है?
सर बकरी का Integrated Farming में संबंध ये रहता है कि बगीचे में अगर आप देखते होंगे जब शुरुआत है, जब बगीचा डेवलप करते हैं तो उसमें बगीचे में सर घास फूस बहुत होता है, जिसको खरपतवार बोलते हैं आप लोग। और खरपतवार हटाने के लिए इससे अच्छा जैविक इलाज कुछ नहीं है, बकरी से अच्छा जैविक इलाज कुछ नहीं है।
और इसका मुख्यतः ये कारण रहता है सर, आपने एक सवाल किया, अच्छा सवाल था, मतलब मैं आपको आपको टेक्निकल रूप से उसका जवाब देना चाहूँगा कि आप कह रहे हो कि बकरी वो अगर वो खाएगी तो उसकी ब्रांचेस चलेगी नहीं या उसकी लार में प्रॉब्लम होती है। अगर सर ऐसा कुछ बकरी की लार में अगर कुछ प्रॉब्लम होती तो अभी तक वैज्ञानिक जो वीडीसाइड बना रहे हैं जो और हर्बिसाइड जो बन रहा है तो बकरी की लार से ही बना देते हैं वो। अगर बकरी की लार से में अगर कुछ ऐसी कुछ गुण रहते हैं तो बकरी की लार से हर्बिसाइड और वीडीसाइड डेवलप कर देते हैं, तो उन्होंने उनको केमिकल लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती। ऐसा सब सर ये गांव की बातें रहती है कि बकरी जहाँ चरेगी वो ब्रांचेस चलेगी नहीं, वो ऐसा नहीं होगा वैसे। सर ये सब
तो नींबू को कोई नुकसान नहीं है? नींबू के पौधे
सर नींबू कोई नुकसान नहीं है, ना पत्ते खाती है बकरी ना कुछ करती है वो।
वो नीचे से साफ कर देती है।
और और आपकी कैनोपी एकदम क्लियर रहेगी और नीचे जो भी चारा उगेगा वो वो उसको खा लेगी और उसका भी भरण पोषण कर लेगी और आपको कुछ पैसे भी नहीं लगेंगे। और मैं भी ऐसे ही करता हूँ, मैं कुछ एक्स्ट्रा खर्चा एफर्ट नहीं करता बकरे के ऊपर। वो बगीचे में जो भी घास फूस उगती है मैं जैविक विधि इसमें अपनाता हूँ कि वो पूर्ण अब उसको छोड़ देते हैं हम, बकरी अपने हिसाब से अपना जो भी वनस्पतियाँ खाना रहती है उसको खा लेती है और वापस अपना उसका पेट भरा था वापस अपने खूंटे पर आकर वापस बन जाती है वो।
नवेद जी, बकरी का दूध भी लेते हैं आप इसका?
सर दूध तो सर बकरी के बच्चों को पिला देते हैं कुछ उसमें बकरी के इसमें अपन एक्स्ट्रा एफर्ट नहीं करते कि जो उसको अलग से कुछ अपन मतलब डोज दे रहे हैं या अलग से कुछ फीड दे रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं है सर।
या बकरी के बच्चों को ही पिला देते हैं?
जो भी है बगीचे की जो वनस्पतियाँ जो भी घास फूस उग रही है बस वही खाती है और वही बढ़ती है। उसको ना मैं आप आपसे क्यों आप आप सीनियर अधिकारी रह चुके हैं, मैं आपसे क्यों छुपाऊँ कि उसको कुछ मैं कुछ दाना वगैरह कुछ नहीं देता। सिर्फ बकरी की जो मतलब जो जरूर ज़रूरत पुरता जो मतलब जो घास रहती है वो इसमें उपलब्ध हो जाती है, आसानी से उपलब्ध हो जाती है।
चलिए बकरी का हो गया। अब आप बताइए मुर्गी, तो मुर्गियों से आपने क्यों पाला हुआ मुर्गी का इसमें?
सर वैसे मैं अच्छा सवाल है ये भी सर। मुर्गियों का सर मेरा मेन पर्पज़ ये है कि मैं बचपन से मुझे जानवरों से बड़ा प्रेम रहा है और मुर्गियों का इसलिए मैंने पाल रखा है कि सर देसी मुर्गी आ, क्या रहता है कि सर घर की मुर्गी दाल बराबर रहती है।
घर की मुर्गी दाल में
तो अगर कुछ अगर आप घर में अगर कुछ नॉन वेज की कुछ प्रॉब्लम हो रही हो या कुछ बनाना हो तो आप पार्टी के थ्रू उसे मुर्गी को आप खा भी सकते हैं। और दूसरी बात ये रहती है मुर्गियों की जो बीट में जो एक खासियत रहती है उसके लिए बीट में एक अमोनिया पाया जाता है मुर्गी की बीट में, तो उसके लिए मैं उसकी जहाँ मैं उसको मुर्गियों को जहाँ कोड़ता हूँ, जहाँ उनको बंद करता हूँ, जहाँ उनका केज बना हुआ है वहाँ पर वो बीट को इकट्ठा करके सर अभी मैंने वर्तमान में आपने अभी मेरे जो स्टोरेज टैंक के ऊपर एक जाल देखा होगा, वहाँ मैं अभी मछली पालन कर रहे हैं, ऑर्नामेंटल फिश जिसको बोलते हैं, जो एक्वेरियम में जो पाल, हाँ वो उसकी बीट को मैं मछलियों के लिए प्रयोग कर रहा हूँ।
आप उसे मछलियों के लिए प्रयोग कर। अब आइए देखिए, बकरी आपके खेत को साफ करती है, ऑर्गेनिक इलाज है आपका, वीडीसाइड का सबसे बढ़िया इलाज है, घास को साफ करती है।
भैंस गोबर देती है जो कि फिर ऑर्गेनिक फार्मिंग में यूज होता है और अपना शुद्ध गोबर उनको मिलता है और शुद्ध दूध मिलता है। और बकरी भी एक इनकम का जरिया है। अभी कल मुझे नवेद भाई बता रहे थे कि जब हो तो आठ हज़ार रुपये की एक बकरी बिक जाती है, बढ़ती रहती है। और मुर्गी का भी देखिए कि इनसे जो हमें अंडे तो मिलेंगे ही और आगे चूजे भी मिलते रहते हैं। तो जो बीट होती है उसकी इन वो काम आती है मछलियों के खाने के। तो इन्होंने एक स्टोरेज टैंक बनाया हुआ है। अब उसमें बताइए आप जो है ना उस बीट के।
सर मुर्गियों का मेन पर्पस पालने का ये था मेरा कि पहले तो सर मैं मुर्गियों को सिर्फ मतलब उनके अंडे के लिए ही पालता था कि भाई अंडे उपलब्ध हो जाते हैं आसानी से, और अंडे का मार्केट में रेट भी यहाँ पे देसी अंडा बीस रुपये का एक मिलता है, तो वो भी सेल आउट हो जाता है, उससे भी एक आमदनी बढ़ती है। और फिर धीरे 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 फिर मैंने उसको एक Integrated Farming में एक पार्ट और जोड़ा फिश फार्मिंग का। तो मेरे पास एक स्टोरेज टैंक बना था, वो कुछ काम में आ नहीं रहा था वैसे, तो फिर मैंने सोचा कि फिर मैंने धीरे धीरे इस पर आगे काम करना शुरू करा। तो मैंने देखा ऑर्नामेंटल फिश जो आजकल लोग एक्वेरियम में घरों में पाल रहे हैं, एक्वेरियम रखते हैं, कांच के पॉट बना रखते हैं, उसमें फ़िश फार्मिंग होती है, अच्छी मछली महंगी बिकती है वो। तो वो उसके फ़िश, उसके जो बीज रहते हैं, जो छोटी छोटी मछलियाँ बोलते हैं जिसको, वो आसानी से अवेलेबल हो जाती है कलकत्ता से या बॉम्बे से या कहीं से भी। उसको आप ले आओ और आपको उसको स्टोरेज टैंक में डाल सकते हो और उनको फीड कराने के लिए आपको कुछ एक्स्ट्रा एफर्ट। मेरा एक मेन पर्पज़ रहता है सर कम पैसों में काम करना, बिना खर्चे के काम करने की सर मेरे को आदत है। तो मैंने वो <clears throat> पढ़ा था कि मुर्गियों के बीट से उसको बहुत फ़ायदा होता है, उनका मछली का मेन फीड के उसमें आता है, ये मुख्य स्रोत है मुर्गियों की बीट। तो मैंने मुर्गियों को के ऊपर मैंने फिर ये एक और काम में लिया कि उनकी बीट भी मैं काम में ले रहा हूँ और उसको उसको स्टोरेज टैंक में डाल के और मछलियों को फीड दे रहा हूँ, जिससे मछलियाँ भी मेरी बढ़ रही है।
नवेद जी, ये तो बहुत अच्छा हुआ कि किस तरह से जानवर भी साथ में हैं, एक हम सब मिलजुल कर और हमारे समय समय पर वे हमें धन भी उपलब्ध कराते हैं, हमारा स्वाद भी बढ़ाते हैं, हमारी सेहत का भी ध्यान रखते हैं।
हम्म। हम्म।
एक मैंने और देखा है कि आपके बगीचे पर किनारे किनारे में कुछ बांस हैं, बहुत बड़े बड़े बांस हैं।
हाँ।
तो ऐसा और कुछ ऐसा भी लग रहा है कुछ जगह पर कटे हुए भी हैं, कुछ झाड़ियाँ भी हैं, वो उसका क्या पर्पज है आपका लगाने का इसके?
सर बाँस सर ये लगभग मैंने आठ साल पहले लगाए थे। ये बाँस मेरा लगाने का पर्पज़ ये था कि इसमें कुछ आमदनी हो जाए मेरी।
अच्छा।
सिर्फ आमदनी के हिसाब से मैंने इसे लगाए थे, जो आज मुझे इसका फल प्राप्त हुआ है। जो मेरे आज उसमें कुछ बम्बू बाँस भी थे और कुछ नॉर्मल से जो बाँस आते हैं वो भी थे, जो चौबीस फीट तक जाते हैं, और बम्बू बाँस लगभग चालीस से पचास फीट तक जा रहा है।
तो जो नॉर्मल बाँस है सर, उसको मैंने आज पचास रुपये नग के हिसाब से एक बेचा था, और जो बम्बू बाँस था वो मेरा डेढ़ सौ रुपये नग के हिसाब से बेचा था। ये मेरा एक्स्ट्रा Income हो गई थी, जो मुझे कुल मिला के सत्ताईस जालियाँ मैंने लगाई थी, तो उसकी कुल Income सर मेरे पास अभी तक एट्टी फाइव थाउजेंड आ चुकी है। जो आपने आप बोल रहे थे सर, जो कटे हुए बाँस थे वो मैंने काट के अभी कटिंग के थ्रू कटवाए थे, और उसको काटने के बाद उसको मैंने सेल आउट किए, तो मेरे आसानी से जगह पे से बिक गए। क्योंकि सर अभी बाँस की ज़रूरत, अभी जो हमारे यहाँ पर बड़वानी एरिया है तो यहाँ वेजिटेबल फार्मिंग बहुत होती है, जिसे आपको टमाटर में बहुत लगता है, खीरा ककड़ी में ये बाँस की ज़रूरत बहुत पड़ती है, तो इसमें ये बाँस के खूँटे अच्छे पैसे दे जाते हैं।
हाँ समझ। तो किसान साथियों, ये था हमारा एक चर्चा Integrated Farming पर कि आपको किस प्रकार आपको एक ही फसल पर आधारित नहीं रहना चाहिए और किस प्रकार आप एक्स्ट्रा Income जो अन्य Income है ले सकते हैं। ये नहीं सोचें कि मैं अपनी बागवानी के बीच में ही फसल लेकर कुछ कमा सकता हूँ। आप खाद में पैसे बचा सकते हैं, आपको थोड़ा इन्वेस्टमेंट भैंस में करना पड़ेगा, एक दो बकरी लानी पड़ेगी, मेहनत आपको अवश्य करनी पड़ेगी, लेकिन फिर आपकी जब तक आपकी फसल तैयार होगी सारे खर्चे आपके इन चीज़ों से लगभग निकलते चले जाएंगे और बांस भी शुरू कर देगा आपकी आमदनी।
बकरियों से भी सर बहुत फ़ायदा है सर मेरे को।
हाँ,
बकरियाँ से सर मैंने सेल आउट कर दी थी सर, एक बकरी आसानी से सर आराम से सर नॉर्मल से नॉर्मल से मतलब सात से आठ हज़ार रुपये में आराम से बिक जाती है। अभी मैं आपको वर्तमान का एक किस्सा सुनाता हूँ सर। मेरे को फर्टिलाइज़र की ज़रूरत थी, तो फर्टिलाइज़र मुझे लाना था जो मेरा लगभग बाईस से तेईस हज़ार रुपये के बीच का आ रहा था। तो मैंने आसानी से मेरी चार बकरियाँ मैंने उसको सेल आउट कर दी, तीन बड़ी थी और एक छोटा बच्चा था, उसको मैंने सेल आउट करा तो मेरे को आराम से मेरे इक्कीस हज़ार रुपये उसमें आ गए थे। तो जो कि मुझे बहुत आसान हुआ, जिसका मेरे जेब से पैसे नहीं गए, सिर्फ <laughs> बकरी तो और बन जाएगी सर, जो आसानी से मुझे हो गया।
बकरी तो फिर भी बन जाएगी। तो कोई भी इनमें से ये ज़रूरी नहीं है कि आप बकरी करें, कोई और जानवर रख सकते हैं, आपको करिए। तो केवल Intercrop ही लेना एक साधन नहीं है, बहुत सी चीज़ें हैं जिससे आपकी आमदनी बढ़ सकती है और सीधे उनका प्रयोग आपकी फसलों पर भी हो। अच्छा नवेद जी, एक चीज़ बताइए, जैसे हम 20 बाई 20 पर ये लगाते हैं तो इसमें हम पौधा जो हमारा तीन साल तक हमारे पास खेत में काफ़ी जगह दिखाई देती है, अगर बहुत अच्छी उसने देख रेख करी तीन साल बाद लगने लगता है कि अब ठीक हो जाएगा।
हम्म। हाँ सर।
तो तीन साल तक किसान कुछ ऐसे होते हैं जिनके पास तीन एकड़ ज़मीन है, उसने एक एकड़ में ये लगा लिया तो वो बहुत बड़ा हिस्सा उसका, अगर उसे पाँच साल बाद फल मिलेगा तो वो क्या Intercrop ले सकता है इसके उत्तर भारत के लिए प्रति
सर Intercrop में सर आपके उत्तर भारत में जैसा हम्म।
क्या नहीं लेना है पहले ये बताइए और फिर क्या ले सकते हैं ये भी बताइए।
सर सबसे पहले मैं आपको उत्तर भारत में ये बताना चाहूँगा कि Intercrop में आपको क्या नहीं लेना है ना।
हाँ।
सबसे पहला ये है कि जैसे नींबू का जो पेड़ है या अमरूद का पेड़ है, मान लीजिए कोई सा भी हो, तीन फीट से ऊंची फसल आपको नहीं लेना।
हाँ चलो।
आप उसको तीन फीट जैसे आपका जो नींबू का और या अमरूद का जो पौधा है उसके नीचे सर जैसे तीन फीट के बराबरी में आप गेहूँ ले सकते हैं, आप सरसों भी बो सकते हैं। लेकिन सर इन बोने का एक तरीका मैं बता रहा हूँ आपको। बोने का एक तरीका, दो फीट पेड़ के जो तने से दो फीट उधर राइट साइड छोड़िए, दो फीट लेफ्ट साइड छोड़िए। क्योंकि क्या है कि इससे एक नाली बना दीजिए कि आपको अगर पानी देने की ज़रूरत पड़ेगी सरसों में या आपके गेहूं में, तो वो उसका इंडिविजुअल पानी आपके प्लांट पे पहुंच जाए और इंडिविजुअल पानी आपके फसल पे जो आपने Intercrop ले रहे हैं उस पर पहुंच जाए। तो कुल मिला कहने का एक लाइन में आपको मैं बोलना बोलना चाहूँगा कि आप जो आपका जो प्लांट का प्लांट का जो सा, साइज है तीन फीट है, उसके बराबरी की फसल लो या उससे छोटी लो फसल, उससे बड़ी नहीं ले सकते आप।
अच्छा, कुछ लोग कहते हैं कि नींबू में अ, क्या पपीते की फसल आप करते हैं कि ले सकते हैं या नहीं?
नहीं सर, नींबू में सर पपीते की फसल नहीं ले तो बहुत अच्छा है, क्योंकि सर पपीते में सर
जल्दी बड़ा होता है।
पपीता बहुत जल्दी बड़ा रहता है और उसकी जो मतलब जो जो जड़ें रहती है, जो उसका रूट जोन रहता है वो एकदम सीधे ज़मीन में जाता है और उसकी जो रूट जोन का जो फीडिंग पीरियड, जो फीडिंग का सिस्टम है वो बहुत तेज़ी से डेवलप होता है। तो वो आपके प, और पपीते को आपको हाई डेंसिटी पे लगाना पड़ता है जब आपको वो रहेगा। तो अगर आप पपीता उससे ऊंचा जाता है, मैंने आपके राजस्थान में अभी देख रहा हूँ कि जो कुछ लोग Intercropping में पपीता ले रहे हैं लेकिन वो सक्सेस नहीं हो रहे, क्योंकि पपीते में सर वायरस की समस्या बहुत आती है, तो आपके प्लांट को भी डैमेज करेगा वो। आपको फोकस करना है आपको अमरूद पे या नींबू पे, तो आप पपीते का साल भर तक आप रखोगे, उसका Intercrop के चक्कर में आप रहोगे, उसका इंडिविजुअल आपको इन लाइन या ड्रिप लाइन जो भी डालना है आपको, वो आप उसको खर्चा करोगे तो वो आपको वो एक तो कॉस्टली बहुत पड़ेगा और आपके प्लांट के उस, उसमें कॉम्पिटिटर भी बनेगा वो।
इसका मतलब ये होगा हमें कौन सी फसल लगानी चाहिए?
हाँ सर, आ, अब मेरे हिसाब से आपको सर जैसे आपका प्लांट का साइज़ अगर तीन साल का है या दो साल का प्लांट है या एक साल का है, तो उसके हिसाब से आप, आप आपकी फसल के आपके एरिया अनुसार चयन कर सकते हैं। ठंड के दिनों में आप गेहूँ बो गेहूँ बो सकते हैं। उत्तर भारत में गेहूँ अच्छा फार्मिंग होता है, लेकिन उत्तर भारत में सर आप जैसे धान बोते वो नहीं बो सकते, क्योंकि धान में सर पानी धारण करने की क्षमता आपको ज़्यादा लगेगी और पानी ज़्यादा धारण करेंगे, बगीचे में भरेंगे तो आपके प्लांट जो उसको साइड इफेक्ट पड़ेंगे, फाइटोपैथोरा बीमारी आ जाएगी, तो वो आपको धान नहीं, आप गेहूँ बो सकते हो, आप सरसों बो सकते हैं, आप चना बो सकते हो, तुअर बो सकते हो।
ज़्यादा होता है। फाइटोपैथोलॉजी, चना,
मतलब जो भी आपके जो आपका जो एरिया है, जो आपका क्लाइमेट है, जो आपके वहाँ सूटेबल जो मटर बो सकते हो सर आप।
मटर मटर
आ, मतलब जो भी उससे जो छोटी फसल है वो बो सकते हो। बेल वाली फसल भी बो सकते हैं अगर आप उसको बेल वाली फसल को अगर तार खूंटे के हिसाब से अगर करोगे, जो बांस के खूंटे जो हमारे इधर एमपी में चलते हैं उस उस हिसाब से अगर बोना चाहो तो बो सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। हाँ, लेकिन ज़मीन पे अगर आप बेल चला रहे हो तो वो ना बोए तो बहुत अच्छा है, क्योंकि बेल पौधे से लिपट के उसको मारने की कोशिश करती है।
तो किसान भाइयों, ये थी हमारी प्रस्तुति Integrated Farming पर, जहां केवल आपकी Income और खर्चे आपकी एक फसल पर आधारित नहीं है। और मुझे उम्मीद है कि नावेद जी ने आपके कई प्रश्नों के जो आपके मन में रहते हैं उनके उत्तर दिए होंगे। और ये भी मैं उम्मीद करता हूँ कि इनसे आपको काफ़ी जानकारी मिली होगी। हम नावेद जी का धन्यवाद करते हैं कि इन्होंने कल से लेकर अब तक हमारा बहुत साथ दिया, हमारा हर तरह का ध्यान रखा। और अब ये हमारी अंतिम प्रस्तुति थी और अब हम कुछ समय बाद ही निकलेंगे बड़ौदा के लिए। वहाँ पे क्या होगा ये हम अगली वीडियो में आपको बताएंगे। इसी के साथ विदा लेते हैं। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।